चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं जो हमारी Economics की सीरीज चल रही है, इसका पार्ट नंबर थर्टीन। अभी तक हम लोग ट्वेल्व पार्ट देख चुके हैं। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट पार्ट इसका। देखिए आज हम लोग देखेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बैंक रेट, यानी कि इसको हिंदी में बोलते हैं बैंक दर। ओके, इसको अभी तक हम लोग क्या देख रहे थे, हम लोग देख रहे थे कि आरबीआई जो है, जो तरलता को कैसे कम ज़्यादा करते हैं, तरलता को अर्थव्यवस्था में कैसे कम ज़्यादा करती है, इनके लिए कुछ टूल्स होते हैं ना, इन्हीं टूल्स के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। तो इसमें हम लोगों ने अभी तक बात किया था सीआरआर के बारे में, एसएलआर के बारे में। ओके, अब इसी तरह हम लोग बात करते हैं बैंक रेट के बारे में। ओके, तो हमने बहुत सारे टूल्स के बारे में बात कर लिया। अब हम लोग नेक्स्ट के इधर बढ़ते हैं और देखते हैं बैंक रेट। बैंक रेट क्या है। अब देखिए मैं आपसे क्वेश्चन करता हूँ, बैंक रेट क्या है, तो उसका आंसर दीजिए। ओके, बैंक रेट क्या है, तो एक ही ब्याज दर है। ओके, कैसी ब्याज दर है, अब देखिए कि स्टोरी सुन लीजिए जिससे आप लोग बैंक रेट कभी नहीं भूलेंगे। हम लोग हैं, ओके, हम लोग हैं इधर, ओके, हमें अगर पैसे की आवश्यकता पड़ती है, मतलब रुपए की आवश्यकता पड़ती है, तो हम किसके पास जाते हैं, बैंक के पास जाते हैं ना। हम किसके पास जाते हैं, इस बैंक के पास जाते हैं और इससे लोन लेते हैं। लेकिन अगर आप सोचिए इस बैंक को रुपए की आवश्यकता पड़ी, ओके, पैसों की आवश्यकता पड़ी, तो ये कहाँ जाएगा, ये हम लोगों के पास तो आएगा नहीं। देखिए तब जब इससे बैंक को आवश्यकता पड़ती है तो ये जाती है आरबीआई के पास। ओके, क्यों? क्योंकि आरबीआई बैंकों के लिए बैंकिंग सुविधा प्रदान करती है। जैसे बैंक हम लोगों के लिए बैंकिंग सुविधा देती है, तो ये कहाँ जाएगी, आरबीआई के पास जाएगी। अब आरबीआई से कहेगी कि हमें पैसों की आवश्यकता है, तो आरबीआई क्या करेगी, इसको लोन दे देगी। क्या करेगी, लोन दे देगी। लेकिन लोन देगी तो आरबीआई मुफ्त में तो देगी नहीं, क्योंकि आरबीआई पागल थोड़ी ना है। तो आरबीआई क्या करेगी, एक ब्याज दर पर देगी ना, इसका कोई ना कोई तो रेट होगा ना, इसी दर को क्या बोलते हैं, बैंक रेट बोलते हैं। जो ये ब्याज दर है जिस पर आरबीआई बैंक को लोन देती है, तो इसी को क्या कहते हैं, बैंक दर कहते हैं। और इसमें जो बैंक दर होता है, इसके अंतर्गत जो लोन दिया जाता है वो लंबी अवधि का दिया जाता है। किसमें, लंबी अवधि। लंबी अवधि किसे कहेंगे, जिसका पीरियड नब्बे दिनों से ज्यादा हो, जिसकी मैच्योरिटी पीरियड नब्बे दिनों से ज्यादा हो, उसे हम कहेंगे लंबी अवधि का ऋण। ओके, अब इसका मतलब क्या हुआ, जैसे अगर बैंक चाहे कि वो एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, या फिर एक महीने के लिए, दो महीने के लिए ऋण चाहती है, ये पैसे चाहती है, तो आरबीआई नहीं देगी। किस पर, बैंक रेट पर नहीं देगी। ओके, क्यों? क्योंकि बैंक रेट पे वो नब्बे दिनों से ज्यादा का लोन देती है, नब्बे दिनों से कम का नहीं देती है। अगर वो चाहते हैं, जो बैंक है वो चाहती है कि हमें सौ दिन का चाहिए या फिर एक साल का चाहिए, दो साल का चाहिए, तो वो क्या कर सकती है, बैंक दर पर जाकर के लोन ले सकती है। लेकिन अब वर्तमान में जो ये व्यवस्था है ये बंद कर दी है, इसकी भी अभी हम लोग बात करेंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, बैंक रेट क्या है।
ओके, मैं इसको पहले क्लियर कर देता हूँ। तो बैंक रेट क्या है? जिस पर आरबीआई बैंक को रेट देती है। देखिए इसमें एक इंपॉर्टेंट बात है, कौन रेट दे रहा है? आरबीआई दे रही है। किसको? बैंक को रेट दे रही है। ओके, और कौन सा रेट? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, लंबी अवधि का, लंबी अवधि का। और लंबी अवधि का रेट कैसे कहेंगे? जिसकी मैच्योरिटी पीरियड नब्बे दिनों से ज्यादा का हो, यानी कि नब्बे दिनों से कम का नहीं होना चाहिए, ज्यादा का होना चाहिए, यानी कि प्लस में होना चाहिए। ओके, आप लोग समझ गए इतना, ये मैच्योरिटी पीरियड इससे ज्यादा का होगा वही लंबी अवधि का होगा। चलिए हम लोग इसमें और देख लेते हैं। जैसे इधर आरबीआई है, आरबीआई ने बैंक को लोन दिया, लोन दिया। ओके, अब देखिए अभी आर जो बैंक है, ये बैंक भाग गई तो, तो आरबीआई बेचारी क्या करेगी, इसका पैसा तो डूब जाएगा ना, तो इसका पैसा डूब जाएगा। तो इसीलिए क्या है कि हम आपको लोन देते हैं, लेकिन इसके बदले में तो कुछ दीजिए। जैसे हम लोग बैंकों से लोन लेते हैं जाकर के, तो सिक्योरिटी के रूप में कुछ रखा लेती है ना, जैसे हम आपने सुना हो गोल्ड रखा लेती है, या फिर आपके घर के कागजात रखा लेती है। तो ये आरबीआई भी बैंक से कुछ रखा लेती है, क्यों ये बैंक है ये डूब गई या फिर ये भाग गई तो क्या होगा, तो इसका पैसा ना डूबे इसलिए क्या करेगी, ये सिक्योरिटी के रूप में कुछ चीज ले लेगी। तो सिक्योरिटी के रूप में क्या लेगी, सरकारी प्रतिभूतियां। क्या लेगी, सरकारी प्रतिभूतियां, जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है उन्हें लेती है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है कि कितनी लेगी। ओके, तो इसकी भी हम बात कर लेते हैं। इसमें दो शर्त हैं, जो ये सरकारी प्रतिभूतियां हैं, नंबर एक, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, नंबर एक, ये एसएलआर का हिस्सा नहीं होनी चाहिए। इसका क्या मतलब हुआ, हम लोग हम लोग देखे थे जो एसएलआर होता है, जो एसएलआर होता है इसमें गवर्नमेंट जो सॉरी बैंक होती है वो प्रतिभूतियां रखती है, मैक्सिमम प्रतिभूतियां रखती है। और अभी एसएलआर का जो हिस्सा है वो इतना चल रहा है, लगभग साढ़े अठारह परसेंट के करीब में चल रहा है। ओके, अब इसमें भी क्या करेगी वो, गवर्नमेंट सिक्योरिटी रखेगी, लेकिन इस भाग में जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी रखी हुई होंगी वो ऐसा नहीं कर सकती इसमें से निकाल कर वो आरबीआई को दे दे, ऐसा नहीं कर सकती। उसके पास इसके अतिरिक्त अगर कुछ प्रतिभूतियां रखी हैं तो बैंक दे सकती है। ओके, तो बैंक दे सकती है। यानी कि क्या हुआ, जो एसएलआर वाला हिस्सा है इसमें जो प्रतिभूतियां रखी हुई है वो वाली बैंक आरबीआई को नहीं दे सकती। और दूसरा कितनी देगी, जिसकी वैल्यू 105% के बराबर हो। मानते हैं इसने लोन लिया है सौ रुपए का, सौ रुपए का लोन लिया है, तो सौ रुपए का 105% कितना हुआ, 105% कितना हुआ, 105 रुपए हुआ ना। तो 105 रुपए के बराबर अगर किसी बैंक ने सौ रुपए का लोन लिया है तो उसे 105 रुपए के बराबर इस वैल्यू की जितनी भी सिक्योरिटी होंगी उतनी सिक्योरिटी देनी पड़ेगी। ओके, जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी है वो देनी पड़ेगी। कितने मूल्य की, तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान रख लीजिए। एक सौ पाँच परसेंट के बराबर जो भी मूल्य होता है उसके बराबर उसको देनी पड़ती है प्रतिभूतियाँ। चलिए हम लोग इसमें एक और बात देख लेते हैं। जो ये व्यवस्था थी अब वर्तमान में, वर्तमान में जो आरबीआई है इसके द्वारा ऋण नहीं देती, जो लोन है अब इसके द्वारा नहीं दिया जाता है। किसके द्वारा? बैंक रेट के द्वारा अब ऋण नहीं दिया जाता है। तो ये कब से नहीं दिया जाता है, इस हम लोग इसकी बात कर लेते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो 1999 में आरबीआई ने एक व्यवस्था स्टार्ट की थी, ओके, एक व्यवस्था स्टार्ट की थी जिसे स्थायी रूप दे दिया 2000 में, यानी कि 2000 से जो आरबीआई है वो एक नई व्यवस्था लेके आई जिसे बोलते हैं एलएएफ, जिसको, जिसकी फुल फॉर्म होती है लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको कहते हैं लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी। इसमें क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर इधर एक बैंक है, ओके, और इधर एक दूसरी बैंक है, और बीच में कौन है? आरबीआई है। देखिए इसको लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी क्यों कहते हैं, आज आपको ये समझ में आ जाएगा। बीच में क्या है? बैंक है। अब मानते हैं इधर जो ए बैंक है इसके लिए रुपए की आवश्यकता पड़ी, इसके लिए रुपए की आवश्यकता पड़ी, लेकिन इधर जो बैंक बी है यानी कि दूसरी कोई बैंक है जिसके पास अतिरिक्त रुपए हैं, ज़्यादा रुपए हैं, तो वे वो क्या करेगी? वो करेगी कि इसके पास अतिरिक्त रुपए हैं, अब कोई लेने तो आ नहीं रहा है, तो इसके लिए इन रुपए पर घाटा हो रहा है ना, तो ये क्या करेगी? आरबीआई को लोन दे देगी, आरबीआई को लोन दे देगी, ओके। अब इसके लिए आवश्यकता है पैसों की, तो यही पैसा आरबीआई उठा करके इसको दे देगी। इसका क्या मतलब हुआ, मानते हैं ये बैंक है, इसको सौ रुपए की आवश्यकता है और इस बैंक के पास सौ रुपए अतिरिक्त है, मतलब ज़्यादा सौ रुपए है, तो ये क्या करेगी आरबीआई, इससे ये सौ रुपए ले लेगी, इससे ये सौ रुपए ले लेगी और इसको सौ रुपए दे देगी। अब देखिए, अब इसी से इसका नाम भी निकल आएगा। देखिए इसका नाम क्या है, लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, यानी कि वो तरलता को सुनिश्चित कर रही है। देखिए इसके पास ज्यादा रुपए थे तो उसने क्या किया, इसके पास ज्यादा रुपए थे तो इससे लेकर के किसी दूसरे बैंक को दे दिया जिसके पास पैसे नहीं थे, तो उसने क्या किया, एक एडजस्टमेंट कर दिया ना, पैसे का एडजस्टमेंट कर दिया, यानी कि यहाँ पर जब ज्यादा तरलता थी उस तरलता को यहाँ पर ला दिया जहाँ पर उसकी आवश्यकता थी, तो इसीलिए इसका नाम डाल दिया गया लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, ओके। क्योंकि ये प्रोसेस है, आप देख सकते हैं एक के पास ज्यादा था तो आरबीआई ने उससे ले लिया, जिसके पास नहीं था उसको दे दिया। तो आपको समझ में आ गया इसको लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी क्यों कहते हैं। अब देखिए जब बैंक आरबीआई से लेती है तो इसको कहते हैं reverse repo, reverse repo rate, okay. और जब आरबीआई बैंक को देती है तो इसको बोलते हैं रिपो रेट, ओके। तो अभी हम लोग देखेंगे रिपो रेट और रिवर्स रिपो रेट के बारे में बहुत विस्तृत से हम लोग जानकारी लेंगे। लेकिन आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, जब वर्तमान में आरबीआई बैंक दर पर ऋण नहीं देती है तो हम लोग इसको क्यों पढ़ रहे हैं, इसको हम क्यों पढ़ रहे हैं, इसको तो नहीं पढ़ना चाहिए जब बैंक इसे 2000 से, यहाँ पर आप देख सकते हैं 2000 से इसका उपयोग ही नहीं कर रही है। देखिए अब जो बैंक दर है, क्या जो बैंक दर है इस पर बैंक ऋण नहीं देती है, जो आरबीआई है वो बैंकों को ऋण नहीं देती है, लेकिन इसका यूज आज भी करती है। किस रूप में करती है? आधार के रूप में। आधार मतलब एक बेस बनाए रखती है, इसी के आधार पर वो बैंकों पर जुर्माना लगाती है। क्या लगाती है? पेनल्टी लगाती है। ओके, पेनल्टी लगाती है। हम लोग देखते हैं इसके बारे में भी। देखिए मैं पहले इसको क्लियर कर देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। देखिए वर्तमान में हम लोग इसको क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि जो बैंक है वो इसे एक आधार के रूप में यूज करती है और बैंक जो आरबीआई है वो बैंकों के ऊपर जुर्माना लगाती है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है कि बैंकों के ऊपर आरबीआई जुर्माना क्यों लगाएगी। अब आरबीआई ने कहा कि आपको सीआरआर और एसएलआर, सीआरआर और एसएलआर आपको रखना है, लेकिन क्या हुआ, जितना अमाउंट रखना था, ओके, सीआरआर और एसएलआर के रूप में जितना अमाउंट रखना था बैंक ने नहीं रखा, बैंक ने आरबीआई की बात नहीं मानी। तो जब इसने आरबीआई की बात नहीं मानी तो आरबीआई क्या लगाएगी, इसके ऊपर जुर्माना लगाएगी। अब जुर्माना किस आधार पर लगाएगी, जितना बैंक रेट होगा। अभी बैंक रेट कितना चल रहा है, 4.65%। देखिए ये कम ज़्यादा होता रहता है, मैं इसे भी बताऊंगा कि आप इसे याद नहीं रखना चाहते हैं फिर भी आप इसको पता कर सकते हैं कि अभी कितना बैंक रेट चल रहा है। ओके, ये भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगा इस वीडियो के। अब देखिए अब क्या हुआ यहाँ पर, आपको लगता होगा कि किस पर लगाएंगे, कैसे लगाएंगे जुर्माना, कितना जुर्माना लगेगा, ये भी आपके दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है ना। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, फिर अच्छे से आप लोग समझ जाएंगे। देखिए सी, जो सी आर आर है इसके रूप में बैंक के लिए मानते हैं 3 रुपये रखना था, कितने रुपए, 3 रुपये रखना था, और एस एल आर हिस्से में उसे 18 रुपये रखना था। ओके, तो टोटल कितना हुआ, टोटल हो गया 21 रुपये, यानी कि इस कोटे में कितने रखने थे बैंक को, 21 रुपये। लेकिन बैंक ने इसमें कम रखे, मानते हैं उसने यहाँ पर 18 रुपए ही सिर्फ रखे, इसमें कितने रखे, 18 रुपए ही रखे। तो कितने कम रखे उसने, यहाँ पर उसने 3 रुपए कम रखे, 3 रुपए उसने कम रखे हैं ना, 3 रुपए उसने कम रखे। तो इस 3 रुपए पर जितना अमाउंट कम रखेगी उसी अमाउंट पर उसे 4.65% के दर से जुर्माना देना पड़ेगा। यानी कि इस 3% का जितना अमाउंट भी 4.65% हम निकालेंगे, जितना भी अमाउंट होगा उतना अमाउंट उसे जुर्माने के रूप में भरना पड़ेगा। किसको देगी वो, आरबीआई को देगी। तो आप लोगों को समझ में आ गया कि बैंक रेट का आज भी हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि आज भी इसका यूज होता है किस रूप में, आधार के रूप में, जिस पर आरबीआई बैंकों के ऊपर सिर्फ जुर्माना लगाती है, लेकिन इस पे अब ऋण नहीं देती है। ओके, अब हम लोग देखते हैं, यहाँ पर मैं आपको बता रहा था ना लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, ये क्या है, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं रिपो रेट और रिवर्स रिपो रेट के बारे में। देखिए रिपो रेट और रिवर्स रिपो रेट क्या है, देखिए इसकी फुल फॉर्म होती है रीपर्चेस ऑप्शन या ऑपरेशन। रीपर्चेस ऑप्शन या ऑपरेशन, इसे रीपर्चेस ऑप्शन या ऑपरेशन क्यों कहते हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ओके, जैसे इधर बैंक है, इधर एक बैंक है, और इधर आरबीआई है। अब क्या करेगी, जो आरबीआई है ये इसको लोन देगी। क्या दी, इसको दी लोन दी। ओके, अब देखिए जब इसको ये लोन देती है तो लोन देने के क्रम में इसको कुछ देना पड़ता है। ओके, सिक्योरिटी के रूप में कुछ देना पड़ेगा। अब सिक्योरिटी के रूप में क्या देगी, गवर्नमेंट सिक्योरिटी देगी। ओके, यानी कि सरकारी प्रतिभूतियां रखेगी। अब देखिए इसके पास सरकारी प्रतिभूति आ गई आरबीआई के पास। अब ये कह रही है जो आरबीआई, देखिए अभी प्रोसेस कैसे काम कर रहा है, इसने इसको पैसे दिए, इसने इसको एक ला करके ऐसे पीस दे दिया। अब ये आरबीआई कहेगी जब भी आपको हमें पैसा देना है, जो भी टाइम हमने निश्चित किया है उसके अनुसार जब भी आप आएंगे तो इस प्रतिभूति को वापस ले लेना और हमारा जो लोन है उसे इंटरेस्ट के साथ लौटा देना। तो क्या हुआ, ये एक वस्तु थी, ये दी तो आरबीआई ने क्या दिया, लोन दिया। अब जो बैंक है वो दोबारा आएगी, इस प्रतिभूति को आकर के दोबारा से ले लेगी और इसके बदले में जितना उसने लोन लिया था और साथ में ब्याज के साथ उसे आरबीआई को लौटा देगी। तो क्या हुआ, रीपर्चेस के तरह हुआ ना कि उसने पहले एक वस्तु दी, बाद में वो आकर के क्या कर रही है, रीपर्चेस कर रही है, उसको रीपर्चेस कर रही है, मतलब आरबीआई को उसने आकर के एक बार दे दी और दोबारा आकर के वो खरीद लेगी। जब कब खरीदेगी तो उसे अपना जितना लोन लिया है और साथ में जो भी इंटरेस्ट होगा यानी कि ब्याज होगा, जो भी ब्याज होगा वो समेत देना पड़ेगा। देखिए मेरे अभी पता नहीं है टैब में क्या हो गया है, थोड़ा इसमें कहीं लिख रहा हूँ तो कहीं जा रहे हैं, थोड़ा इसमें डिफेक्ट आ गया है लगता है, सेटिंग करनी पड़ेगी मुझे दोबारा से। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आप कि रिपो रेट और रिवर्स रिपो रेट क्या है। देखिए मैं आपसे पूछता हूँ रिपो रेट क्या है, तो रिपो रेट एक ब्याज दर है। रिपो रेट क्या है, तो आपको बोलना है रिपो रेट एक ब्याज दर है। कैसी ब्याज दर है, जिस, जिस पर आरबीआई बैंकों के लिए ऋण देती है। आरबीआई बैंकों के लिए क्या देती है, ऋण देती है। लेकिन कौन सा ऋण, कम अवधि का। कौन सा ऋण, कम अवधि का। और कम अवधि किसे कहेंगे, जिस भी ऋण की मैच्योरिटी पीरियड हो वो नब्बे दिनों से कम का होगा, नब्बे दिनों से कम का होगा तो उसे हम क्या कहेंगे, कम अवधि का ऋण। ओके, तो आपको समझ में आ गया अधिक अवधि का, लंबी अवधि और कम अवधि का ऋण हम किससे कहते हैं, तो नब्बे दिनों पर एक सीमा और निर्धारित कर दी गई है। अगर इससे कम का होगा नब्बे दिनों से तो उसे हम कम अवधि का ऋण बोलेंगे, और नब्बे दिनों से ज्यादा का होगा तो हम उसे लंबी अवधि का ऋण बोलेंगे। तो आप लोग समझ गए ना। अब देखिए एक कम अवधि का ऋण है तो इससे भी कई भागों में बांटा गया है, इसको भी हम देख लेते हैं। देखिए अगर ऋण, जो ऋण है वो सिर्फ चौबीस घंटे के लिए दिया जाए, सिर्फ चौबीस घंटे के लिए दिया जाए तो उसे हम बोलेंगे ओवरनाइट रिपो। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है।
आपको याद रखना है। ओवरनाइट रिपो किसे कहेंगे, ये ऐसे पूछा जाता है, ओवरनाइट रिपो किसे कहेंगे? तो जो ऋण होता है जो 24 घंटे के लिए सिर्फ दिया जाए, सिर्फ 24 घंटे के लिए दिया जाए, यानी कि एक दिन के लिए दिया जाए, उसे कहते हैं ओवरनाइट रिपो। अगर ऋण है उसकी परिपक्वता मतलब मैच्योरिटी पीरियड है वो 7 दिनों का है, 14 दिनों का है, 21 दिनों का है और 28 दिनों का है, इस तरह वो 90 दिनों तक हो सकता है, लेकिन 90 दिनों से ज़्यादा का नहीं होगा। ओके, क्यों? क्योंकि ये कम अवधि का ऋण है। ओके, अब देखिए 7, 14, 21, 28 इस तरह का अगर ऋण हो तो उसे हम क्या कहेंगे, जिस तरह हमने 24 घंटे वाले को ओवरनाइट रिपो बोला, इसी तरह इसको टर्म रिपो बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? टर्म रिपो बोलते हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी, ये भी इंपॉर्टेंट है। ओके, अब मैं आपसे पूछता हूँ ओवरनाइट रिपो कैसे कहेंगे, तो आपको बोलना है जब आरबीआई बैंकों को कम अवधि का ऋण देती है रिपो रेट पर 24 घंटे के लिए, तो उसे कहते हैं ओवरनाइट रिपो। ओके, अब हम लोग देखते हैं इसमें भी कई सारे तथ्य हैं, इंपॉर्टेंट है, ये भी देख लीजिए। देखिए इसके तहत बैंक कितना लोन ले सकती है। अब ऐसा तो है नहीं बैंक कहते हैं हमको एक हज़ार दस, दस हज़ार लाख करोड़ चाहिए दे दो, तो आरबीआई थोड़ी ना दे देगी ऐसे, आरबीआई पागल थोड़ी ना है। तो आरबीआई पहले देखेगी, वो देखेगी कि आपको मिनिमम कितना पहले तो लोन लेना है, तो आप कितना लोन ले सकते हैं, तो आपको कम से कम, कम से कम आपको 10 करोड़ लोन लेना पड़ेगा। ओके, 10 करोड़ कम से कम लेना पड़ेगा। इसका क्या मतलब हुआ, ये भी इंपॉर्टेंट बात है। इसका क्या मतलब हुआ कि आप 10 करोड़ से कम का लोन नहीं ले सकते, यानी कि कोई भी बैंक है, इधर इधर बैंक है, ये चाहती है हम 1 करोड़ की हमें आवश्यकता है, तो वो आरबीआई से जाकर के नहीं ले सकती। किस पर? रिपो रेट पर नहीं ले सकती। उससे कम से कम कितना लेना पड़ेगा, उसे कम से कम 10 करोड़ रुपए लेना पड़ेगा, तभी वो रिपो रेट पर आरबीआई लोन देगी, 10 करोड़ से कम का नहीं देगी। अब देखिए इसके बाद आपके दिमाग में आ सकता है क्या वो 10 करोड़ से ज़्यादा का ले सकती है, तो जरूर ले सकती है, लेकिन किसके गुणांक में लेगी, 10 करोड़ और प्लस 5 का गुणांक, जो 5 करोड़ है इसके गुणांक में लेगी। ओके, इसके गुणांक में लेगी। इसका क्या मतलब हुआ, देखिए अब 10 करोड़ के बाद अगर वो लोन लेना चाहते है तो कितना लेगी, एक्स की जो वैल्यू है ये चेंज करती रही है, 1 2 3 4 5 कुछ भी रख लीजिए, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, कभी कभार पूछ लेता है। अगर आप लोग जो बैंक के एग्जाम देते हैं तो उसमें ज़्यादा पूछता है। ओके, तो देखिए 10 करोड़, अब इसके बाद वो कितना ले सकती है, तो मैं वो बताता हूँ। एक्स का अमाउंट हम लोग 1 रखते हैं तो कितना हुआ, पाँच ही कम पाँच ही होगा, तो 5 करोड़ ये हो गया। तो वो इसके बाद 10 करोड़ के बाद वो कितना ले सकती है, 15 करोड़ ही ले सकती है। यानी इसका मतलब क्या हुआ, वो चाहे तो 10 करोड़ के बाद वो चाहती है 11 करोड़ या फिर 12, 13, 14 करोड़ लेना चाहती है तो नहीं ले सकते, उसे कितना लेना पड़ेगा, 15 करोड़ ही लेना पड़ेगा। इस तरह यहाँ पर आप x की वैल्यू 2 रख दीजिए तो पाँच दूनी दस हो जाएगा। इसके बाद 15 करोड़ के बाद वो कितना ले सकती है, वो 20 करोड़ ले सकती है। ओके, तो इस तरह का वो गुणांक है, इससे कम ज़्यादा मैं नहीं ले सकती, ये फिक्स होता है कि आपको इतना इतना लेना पड़ेगा, लेकिन इस तरह से वो ले सकती है। लेकिन मैक्सिमम कितना ले सकती है, मैक्सिमम की भी तो एक लिमिट होगी ना। तो मैक्सिमम जो एनडीटीएल है, देखो मैंने आपको पहले भी एनडीटीएल पढ़ाया, इसीलिए मैंने आपको एनडीटीएल पढ़ाया था क्योंकि ये बार बार यूज होता है। तो आप लोगों ने अगर प्रीवियस वीडियो देखी होंगी तो आपने एनडीटीएल के बारे में जानते होंगे और बहुत अच्छे से जानते होंगे। तो एनडीटीएल है जो बैंक की कुल जमा राशि है उसका 0.25% जितना होगा उतना ही वो लोन ले सकती है। अब आपको लगता होगा कि 0.25% तो यार बहुत कम है, ये बहुत कम नहीं है। बैंक के पास हजारों लाखों करोड़ रुपए होता है तो उसका 0.25% भी निकालेंगे तो हजारों करोड़ में आ जाता है। ओके, तो हजारों करोड़ में आ जाता है। यही इंपॉर्टेंट बात है, ये कई बार पूछा जाता है, ये कई बार पूछा जाता है कि जो रिपो रेट है उसमें अगर वो ओवरनाइट रिपो अगर कोई बैंक लेना चाहती है तो वो मैक्सिमम कितना लोन ले सकती है। तो जो भी उसकी कुल जमा राशि होगी, कुल जमा राशि का मतलब क्या है, एनडीटीएल। तो इसको अगर आप कुल जमा राशि लिखना चाहते हो तो लिख सकते हैं, दूसरी भाषा में इसको एनडीटीएल लिखना चाहते हो तो लिख सकते हैं। तो एनडीटीएल का कितना, 0.25%। लेकिन टर्म रिपो में ये थोड़ा सा अलग है। देखिए टर्म रिपो में ये तो सेम ही है, ये सेम है जिस तरह ये सेम है, लेकिन इसमें क्या कर दिया, जो एनडीटीएल है इसका 0.75% तक आप ले सकते हैं। मतलब इसमें 0.25% है, इसमें 0.75% है, मतलब इसमें आप लोग ज़्यादा लोन ले सकते हैं अगर आप लोग टर्म रिपो के तहत लोन लेते हैं। आप नहीं, आपके मतलब बैंक, बैंक ओके, क्योंकि आरबीआई से हम लोग कांटेक्ट नहीं रखते, मैंने आपको बहुत बार बताया, इनसे कौन कांटेक्ट रखता है, गवर्नमेंट रख सकती है या फिर कोई भी वित्तीय संस्थान है वो रख सकते हैं। ओके, तो जो बैंक है वो टर्म रिपो के तहत अगर लोन लेती है तो वो ज़्यादा ले सकती है, और अगर वो ओवरनाइट रिपो लेती है तो वो कम ले सकती है। ओके, तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसके बारे में। देखिए जो मैंने आपको बताया था, जैसे आरबीआई है, आरबीआई जब बैंक को लोन देती है तो लोन में जिस तरह अभी हम लोग बैंक रेट पढ़ रहे थे ना, सेम प्रोसेस है। तो बैंक क्या करेगी, जो सॉरी आरबीआई बैंक को लोन देगी, जब लोन देगी तो उससे कुछ सिक्योरिटी के रूप में रख लेगी ना, तो सिक्योरिटी के रूप में क्या रखेगी, सरकारी प्रतिभूतियां। क्या रखेगी, सरकारी प्रतिभूतियां। और इसमें भी एक क्या कहते हैं, और इसमें भी देखिए एक कंडीशन है कि वो एसएलआर का हिस्सा नहीं होनी चाहिए। कौन, जो सरकारी प्रतिभूतियां आरबीआई को दे रही है बैंक, वो एसएलआर वाले हिस्से से नहीं होनी चाहिए, वरना वो लोन नहीं देगी। और दूसरा उनकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए, 105% के बराबर होनी चाहिए। जितना वो लोन ले रही है उसका 105% होगी, उसी वैल्यू के बराबर उसे प्रतिभूतियां देनी पड़ेंगी। ओके, और इसमें देखिए ई कुबेर के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए ये मैं पहले भी बताना चाहता था लेकिन एक बार मैं भूल गया था। देखिए ई कुबेर क्या है, ये प्लेटफॉर्म है जिस पर जो प्रतिभूतियां होती हैं, कोई भी प्रतिभूति, जैसे अभी तक हम लोगों ने सरकारी प्रतिभूति का काफ़ी बार नाम सुना है, तो ये सरकारी प्रतिभूतियाँ पहले तो ये कागज़ पर जारी की जाती थी और इन्हें आप लोग जाकर के एक मार्केट एक जगह पर जाकर के परचेज कर सकते थे, लेकिन अब ये कहाँ पर होंगी, अब ये ई फॉर्म में जारी होंगी और इन्हें एक प्लेटफॉर्म पर है आप बेच सकते हैं, खरीद सकते हैं। तो वो प्लेटफॉर्म कौन सा है, ई कुबेर। ओके, जैसे कि आप समझ लीजिए जैसे फेसबुक है जहाँ पर आप जाते हैं, एक दूसरे से बात करते हैं, एक दूसरे की फोटो लेते हैं, ओके, ऐसे कुछ भी आप कर सकते हैं ना जाकर के। इसी तरह क्या है, ई कुबेर है जहाँ पर आप अपनी प्रतिभूतियां हैं वो ले जाकर के बेच सकते हैं, खरीद सकते हैं, इनकी ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो ये क्या है, आपसे पूछा जाए कि ई कुबेर क्या है तो आपको बोलना है कि एक प्लेटफॉर्म है। ओके, क्या है, प्लेटफॉर्म है। ओके, तो प्लेटफॉर्म है, इसको आप याद रखिए। और हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं रिवर्स रिपो के बारे में। देखिए रिवर्स रिपो क्या है, ये भी एक ब्याज दर है, लेकिन देखिए यहाँ पर क्या जुड़ा हुआ है, एक रिवर्स जुड़ा हुआ है। ओके, रिपो रेट तो वो सेम है, लेकिन यहाँ पर एक वर्ड जुड़ गया रिवर्स। रिवर्स का मतलब होता है विपरीत। तो उसमें क्या हो रहा था, उसमें आरबीआई बैंक को रेट दे रही थी, तो इसमें बैंक आरबीआई को रेट दे रही है, क्योंकि इसमें क्या लगा हुआ है, रिवर्स लगा हुआ है, क्योंकि सब कुछ उल्टा होगा। तो उसमें क्या होगा, उसमें देखिए आरबीआई बैंक को रेट दे रही थी, अब इसमें कौन रेट देगा, इसमें बैंक आरबीआई को रेट देगा। ओके, रेट देगा, और कौन सा रेट देगा, कम अवधि का रेट देगा। ओके, कौन सा रेट देगा, कम अवधि का रेट देगा। और देखिए मैंने ये देखिए सेम इसलिए लगाया है जिससे मैं आपको बहुत अच्छे से क्लियर कर सकूं। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर बैंक होगा, सॉरी इधर बैंक होगा, इधर आरबीआई होगा। ओके, अब देखिए जब बैंक आरबीआई को लोन देती है तो उसे सिक्योरिटी रखनी पड़ेगी, नहीं रखनी पड़ेगी, इसीलिए मैंने यहाँ पर लिखा है। अब देखिए जो आरबीआई है भाई वो हमारे देश की केंद्रीय बैंक है, वो थोड़ी ना भाग जाएगी। बैंक तो एक छोटी सी संस्था है ना, ये भाग जाती, तो उसे डर था, इसीलिए उसे प्रतिभूतियां रखना पड़ा। अब आरबीआई थोड़ी ना भाग जाएगी भाई, तो आरबीआई के लिए यहाँ पर प्रतिभूतियां नहीं रखनी पड़ती, इसीलिए मैंने ये सेम लगाया था जिससे आपकी ये चीज़ें क्लियर हो जाएं, क्योंकि ये बहुत जल्दी आप लोग नहीं समझ पाते हैं और गलत कर देते हैं, इसीलिए मैंने इसको सेम लगाया था जिससे आप लोग इसको क्लियर रख सकते हैं। यानी कि रिवर्स रिपो में जब बैंक आरबीआई को लोन देगी ना तो उसे प्रतिभूतियां गिरवी नहीं रखनी पड़ती हैं। ओके, आप लोगों को ये ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट बात है। ओके, चलिए मैं इस वीडियो को यहाँ पर ही फिनिश करता हूँ, और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हैं। यहाँ पर मैं देखिए एक बात बता देता हूँ, जैसे जो रिपो रेट होता है वो हमेशा, जो रिवर्स रिपो रेट होता है ये हमेशा रिपो रेट से कम रहता है, रिपो रेट से हमेशा कम रहता है। ओके, अब कम कितना रहता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए पहले एक परसेंट का अंतर होता था, मतलब एक परसेंट का अंतर होता था, फिर जो आरबीआई ने किया, five zero percent, zero point five zero percent का अंतर रहता था। फिर इसके बाद में पॉइंट टू फाइव परसेंट का अंतर रहता था और वर्तमान में अभी कितना अंतर चल रहा है, six point six five percent. Okay, zero point six five percent है, इतना अंतर चल रहा है। यानी कि रिवर्स रिपो, मैंने आपको रिपो रेट शायद नहीं बताया, देखिए देख लीजिए एक बार, जो रिपो रेट है ये कितना चल रहा है वर्तमान में, चार परसेंट। एक बार दोबारा से चेक कर लेना, मुझे ठीक से याद नहीं है, आप लोग देख लीजिए और कमेंट करके बता दीजिए। और रिवर्स रिपो है three point three five percent है। ओके, इसे एक बार आप क्रॉस चेक कर लीजिए जा करके, क्योंकि मैंने काफ़ी पहले देखा था इसको, तो हो सकता है गलत हो सकता है, लेकिन ये शायद मेरे हिसाब से तो ये ठीक ही है। ओके, इसके अलावा आपको कोई भी डाउट होता है तो आप लोग पूछ सकते हैं, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, इस नॉलेज को शेयर करिए, और मेरा भी इससे मोटिवेशन बना रहता है। ओके, चलिए मैं यहाँ पर इस वीडियो को फिनिश करता हूँ।